Hello friends, welcome back to my channel. आप सबको Diwali की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मैं लेकर आई हूँ milk cake की recipe, जो कि Diwali पर बनाने के लिए बहुत ही आसान और स्वादिष्ट सी रेसिपी है। तो बिना किसी देरी के हम जल्दी से शुरू करते हैं। मैंने यहाँ 1 litre full fat milk को बॉईल करने के लिए रखा है एक कढ़ाई में। आप हमेशा मोटी कढ़ाई लें जिसका तला मोटा हो, क्योंकि इसे हमने रिड्यूस करना है और रिड्यूस करते करते ये तले में चिपक जाता है, इसीलिए कढ़ाई मोटी होनी चाहिए। जब ये उबल जाए तो स्पैटुला से लगातार आप इसको चलाते रहें, नहीं तो ये तले पर चिपक सकता है और आपको इसको रिड्यूस करना है। जब ये थोड़ा सा आधा होने लग जाए तब आप इसमें 1 teaspoon lemon जूस डालें। ध्यान रहे, 1 लीटर दूध में 1 teaspoon से ज़्यादा lemon जूस ना डालें, नहीं तो ये फटकर पनीर बन जाएगा, जो कि हमें बिल्कुल भी नहीं करना है। हमें खाली 1 teaspoon ही डालना है, जिससे धीरे धीरे इसमें थोड़े छोटे छोटे टुकड़े बनने लगे और लास्ट तक ये बिल्कुल रिड्यूस होके एक milk cake की फॉर्म ले ले। kalakand और milk cake दोनों की recipe ऑलमोस्ट सिमिलर होती है। kalakand में ऐसा होता है कि हम पहले थोड़े दूध का पनीर बनाते हैं और उसको बाकी दूध में उबालकर उसको पकाते हैं, लेकिन milk cake में हम उतना ही lemon जूस डालते हैं जिससे उसके पनीर ना बन पाए। तो अभी जैसे कि आप देख रहे हैं ये लगभग 1/3 तक पहुंचने वाला है। तो मैंने यहाँ पर अंदाजे से शुगर डाला है। Milk cake में बहुत कम शुगर डलता है, तो आप एक बार शुगर डाल के इसका टेस्ट चेक ज़रूर कर लें। मैंने यहाँ पाउडर शुगर का इस्तेमाल किया है, आप नॉर्मल शुगर भी डाल सकते हैं। तो लगभग इसमें 1/4 कप से ज़्यादा शुगर नहीं डलेगा। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली शुगर एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन milk cake में शुगर कम ही अच्छा लगता है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये धीरे धीरे रिड्यूस हो रहा है। शुगर डालते ही ये थोड़ा सा वाटरी कंसिस्टेंसी का हो जाएगा, लेकिन जैसे जैसे आप इसको चलाते रहेंगे ये थिक होने लगेगा। तो जब ये इस तरह का थिक होने लगे आप इसमें 1 चम्मच देसी घी डालें। देसी घी से milk cake को बहुत ही अच्छी शाइन और टेक्सचर मिलेगा, तो इसे स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए। तो घी डालने के लगभग 2 मिनट के बाद आप इसमें इलायची का पाउडर डालें। Milk cake को आपको थ्रू आउट लो फ्लेम पर ही पकाना है, बिल्कुल भी गैस मीडियम से हाई बिल्कुल भी मत कीजिएगा, नहीं तो ये तले पर चिपक जाएगा। तो इसी तरह लगातार चलाते हुए आपको milk cake बनाने में लगभग 1 घंटा लग सकता है, उससे ज़्यादा ही लगेगा, कम तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और ये डिपेंड भी करता है आपके बर्तन की क्वालिटी पे, वो कितना मोटा या पतला है, तो वो वेरी कर सकता है 1 से 1.5 घंटे के बीच में। तो ये देखिए धीरे धीरे चलाते हुए ये बिल्कुल रिड्यूस हो चुका है, उसमें दूध बिल्कुल सूख चुका है और ये थोड़ा सा गोल्डन कलर का हो गया है, लाइट ब्राउन या गोल्डन कलर का आपको ये दिखेगा इस स्टेज में। इस स्टेज पर आप गैस को बंद कर दीजिए और किसी भी केक टिन या प्लेट को घी से ग्रीस करके उसमें ये मिक्सचर डाल दीजिए। मैंने यहाँ केक टिन लिया है और उसमें थोड़ा सा बटर पेपर भी लगा लिया है, इससे इसको निकाल कर सीधा कटिंग करने में आसानी होती है। Milk cake बनाने में टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन जो रिज़ल्ट निकलता है वो टोटली वर्थ है। तो मैंने यहाँ इसको साइड में करके इस तरह से उसकी हाइट बना ली है कि पीसेस में कट सके और उसको 1 घंटे के लिए छोड़ दिया था। अब देखिए मैं यहाँ इस तरह इसको निकाल लूँगी और प्लेट में रख के इसको सीधा ऐसे ही कटिंग कर लूँगी, इसलिए मैंने ये पेपर लगाया था।
इसको आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं और उसके बाद अपने मनचाहे ड्राई फ्रूट से इसको ऊपर गार्निश कर सकते हैं। आप इस दिवाली ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। बिल्कुल दूध और घी से बनने वाली रेसिपी है और मार्केट में मिलने वाले प्रोडक्ट से तो ये लाखों गुना बेहतर है। जब भी आप इसे बनाएंगे I am sure आप इसको एक ही दिन में ख़त्म कर देंगे। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे आप किसी एयर टाइट कंटेनर में डालकर 5 से 6 दिन के लिए स्टोर करके कंज्यूम कर सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी कीजिए। एक बार फिर से आपको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिवाली आप सबके लिए बहुत सी खुशियाँ और ग्रोथ का स्कोप लेकर आए। और आप इसके अलावा कोई और रेसिपी मिठाई की ट्राई करना चाहते हैं तो मैंने सबके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, उनको ट्राई ज़रूर कीजिए और मुझे बताइए आपकी ये दिवाली और ये रेसिपी आपको कैसी लगी।